सीहोर पहुँचे पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने शहरी बस्तियों में बाढ़ प्रभावितों से समस्याएँ सुनी और उन्हें ढांढस बंधाया कि सरकार और प्रशासन उनके साथ है। नागरिकों ने बाढ़ की तबाही से हुए नुकसान की भरपाई की उनसे मांग की। इस दौरान पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह इंग्लिशपुरा, कोतवाली चौराहा, गंज रानी मोहल्ला, जमशेद नगर और मंडी फ्रीगंज में पहुँचे और घर घर जाकर डूब प्रभावितों की समस्याएँ सुनी। मीडिया से चर्चा में कहा कि सीहोर की बाढ़ के लिए नगर पालिका और पूर्व बीजेपी की सरकार का कुप्रबंधन जिम्मेदार है। अंडर सीवरेज योजना की लापरवाही भी बाढ़ के लिए दोषी है। जम्मू कश्मीर को लेकर कहा कि मोदी सरकार झूठी है, अमरनाथ यात्रा रोकना किसी कार्यवाही का संकेत है। जबरदस्ती की गई तो देश को नुकसान होगा। राम मंदिर मामले में कहा कि अर्थव्यवस्था चौपट हो गई, इसलिए ध्यान बांटने के लिए ट्रिपल तलाक और अन्य मामलों की चिंता कर रहे हैं। आरएसएस को लेकर कहा कि केंद्रीय सरकार का कर्मचारी शाखा में नहीं जा सकता। पीएम मोदी की कश्मीर नीति पर कहा कि यह कश्मीर चाहते हैं, लेकिन कश्मीरियों को नहीं चाहते। उन्होंने आरएसएस को निशाने पर लेते हुए कहा कि बीजेपी ने खुद व्हाट्सएप का गलत इस्तेमाल किया है। उन्होंने सरकार से मांग की कि गलत मैसेज रोकने के लिए फॉरवर्ड करने वालों पर भी कार्रवाई हो। मॉब लिंचिंग सरकार करवा रही है। आतंकवाद और मुसलमान पर कहा कि देश के तीन बड़े आतंकी आरएसएस के हैं।